हेलो बच्चों, तो स्वागत है आप सभी का वेब डेवलपमेंट के लेक्चर नंबर 4 के अंदर। तो इस लेक्चर में हम अपनी वही सेम जर्नी को शुरू आगे लेके चलेंगे और समझेंगे CSS के और इम्पॉर्टेंट बेसिक्स प्रॉपर्टीज़ के बारे में। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने लेक्चर 1, 2 और 3 देख लिया होगा, आपको HTML समझ में आ चुका होगा, आपको CSS के अंदर CSS की इंपॉर्टेंस समझ में आ चुकी होगी, CSS का काम समझ में आ चुका होगा। CSS का सिंपल सा काम होता है एक वेब पेज को खूबसूरती देना, और इंग्लिश में कहा जाए तो एक वेब पेज के अंदर स्टाइल देना, और कोई ज़्यादा काम उसका नहीं होता। ठीक है, और आपने समझ लिया होगा कि टाइप्स ऑफ CSS कैसे होते हैं, मतलब उनको लिखने का तरीका कहाँ कहाँ पे है। और आप ये भी समझ चुके होंगे कि आप किस तरह अलग अलग अपने एलिमेंट्स को टारगेट कर सकें HTML के अंदर। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में हम इस जर्नी को थोड़ी और आगे लेके जाएंगे और चीज़ों को समझेंगे बेहतर तरीके से कि और चीज़ों को आप मैनिपुलेट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी pwskills की लैब के ऊपर। तो हमने pwskills की वेबसाइट खोल ली है, यहाँ पे आते ही क्लिक कीजिए लैब के ऊपर। फिर आप सभी को पता है आपको करना है स्टार्ट लैब पे जाना है, वेब डेवलपमेंट में चूज़ करना है HTML, CSS और JS। नाम लिख दीजिए और क्लिक कर दीजिए प्रोसीड के ऊपर। मैंने पहले से ही आप सभी के लिए वर्क स्पेस बना रखी हुई है, यहाँ क्लिक कीजिए और बना लीजिए अपनी सबसे पहले index.html। मैं उम्मीद करता हूँ आप लेक्चर 3 से समझ चुके होंगे कि अगर आपने index.html छोड़ के किसी और नाम से फाइल बनाई है तो उसे कैसे रन कर सकते हैं आप। ठीक है, अब आ जाते हैं और अपनी दूसरी फाइल बना लेते हैं जिसका नाम हम देंगे style.css और मार देंगे एंटर। ठीक है, यहाँ तक हमने अपना काम कर लिया है। index.html में आते ही हम अपना जादुई चिराग यूज़ करेंगे जिसका नाम है एमेट। एमेट की मदद से हमें पूरा का पूरा बॉयलर प्लेट कोड मिल जाता है काम करने के लिए। अब आप देखेंगे आपको बार बार स्क्रॉल कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाने के लिए भी हम क्या करते हैं, व्यू के अंदर जाके वर्ड रैप को चालू कर देते हैं और जैसे ही आप वर्ड रैप को चालू करेंगे आपका काम हो जाएगा आसान। सॉरी, मैंने नेक्स्ट टाइम वर्ड रैप नहीं चालू किया था, अब चालू कर दिया। हमने चालू कर दिया वर्ड रैप और अब थोड़ा सा स्पेस बना लेते हैं अपने लिए स्क्रीन पे और अब शुरू करते हैं अपना काम करना। तो इसके पहले हम समझ चुके थे कि HTML के अंदर टेक्स्ट लिख के उसे टारगेट दे के कलर बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं, बॉर्डर कैसे दे सकते हैं, मार्जिन पैडिंग। आज के इस लेक्चर में पहले शुरू करेंगे हम समझना कि उस फॉन्ट को आप किस तरह अलग अलग स्टाइल दे सकते हैं CSS की मदद से। आप उसे किस तरह बड़ा दिखा सकते हैं, उसका कलर चेंज कर सकते हैं, उसका फॉन्ट फैमिली चेंज कर सकते हैं और ये सारी चीज़ों को हम समझेंगे अभी। तो शुरू करने से पहले चलिए थोड़े से HTML element बना लिए जाए। यहाँ पे लिख देते हैं pwskills, ठीक है, और एक पैराग्राफ में लॉरियम इप्सम के कुछ शब्द लिख देते हैं ताकि हमें वेब पेज पे देखने लायक काम हो जाए। क्लिक करेंगे राइट क्लिक और करेंगे ओपन विथ लाइव सर्वर। अपना URL करेंगे कॉपी और दूसरे टैब को ओपन करके वहाँ पे कर देंगे पेस्ट। और आप सभी को पता है हमारा पोर्ट नंबर क्या होता है, 5500, और हिट कर दिया जाएगा एंटर। जैसे ही आप इतना लिख के करते हैं एंटर, आपका वेब पेज HTML का लोड हो जाएगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं टाइटल में क्लास 4 और पाइप सिंबल लगा के लिख देते हैं HTML and CSS, कर देते हैं सेव। यहाँ पे भी ये हो गया तुरंत ही रिफ्रेश। तो अब सबसे पहला काम वेरीफाई करना कि हमारी CSS हमारे HTML से लिंक हुई है कि नहीं। तो उसके लिए HTML CSS file हमने बना दी। अब हम करेंगे लिंक कॉलन CSS, कर देंगे टैब, हमारे पास आ गया। ठीक है, स्टाइल हमने नाम रखा था, हम कर देंगे डॉट स्लैश और करेंगे सेव। वेरीफाई कैसे करेंगे, सिंपली लिख लीजिए बॉडी। बॉडी लिखने के बाद कोई भी रैंडम सा कलर दे दीजिए और अगर वो कलर अप्लाई हो जाता है तो इसका मतलब सब कुछ प्रॉपरली चल रहा है यहाँ तक। तो अब क्या करेंगे, हमें इस पे तो काम करना नहीं, इसलिए हम इसको कर देंगे हटा। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, फॉन्ट फैमिली को लेके बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे। तो चलिए सबसे पहले आ जाते हैं H1 tag के अंदर। ठीक है, अब मेरी रिक्वायरमेंट है जो ये मेरा H1 है ये लेफ्ट साइड ना होके सेंटर में हो, तो इसके लिए हम यूज करते हैं टेक्स्ट अलाइन। अब अलाइन जैसे ही आप लिखते हैं आपको सजेशन में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। हमें कहाँ लेके जाना है, हमें लेके जाना है सेंटर में। आप लेफ्ट में लेके जा सकते हैं, आप एंड में, एंड इन the sense एकदम कॉर्नर में चला जाता है। अभी के लिए हमें चाहिए सेंटर में, तो हमने कर दिया सेंटर। यहाँ पे आते हैं और हम देख पाएंगे कि हम आ चुके हैं सेंटर के अंदर। अभी तक ले हमने ये काम नहीं किया था। दूसरा, मैं इसकी साइज बढ़ाना चाहता हूँ, तो कैसे करेंगे, हम लिखेंगे फॉन्ट साइज। इसकी साइज को बड़ा करके चलिए कर लेते हैं 70 पिक्सल। 70 पिक्सल थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, छोटा रखते हैं थोड़ा, ताकि देखने में भी थोड़ा अच्छा लगे। ठीक है, यहाँ तक आ गए। अब आ जाते हैं, करते हैं रिफ्रेश, तो ये आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी बड़ा हो चुका है। इसको कमेंट करके एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, अभी छोटा है, और अगर इसको मैं अनकमेंट करता हूँ, अब देखता हूँ तो ये बड़ा हो चुका है। इसका मतलब ये प्रॉपरली काम कर रहा है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं जो ये फॉन्ट का कलर है उसे कैसे चेंज करना है, तो उसके लिए हम लिखेंगे कलर। कलर लिखने के बाद आपको जो भी कलर चाहिए वो दे दीजिए। हम कलर हमेशा किस में देते हैं, हम हमेशा कलर देते हैं हेक्स कोड के अंदर। तो चलिए हेक्स कोड लिख लेते हैं हम लोग यहाँ पे 808186 यानी रैंडम कलर। अब आ जाएंगे यहाँ पे देखेंगे तो ये हो चुका है प्रॉपरली ग्रे। ठीक है, अब आ जाते हैं यहाँ पे। अब हमें जानना है कि मैं उसे थोड़ा स्टाइल कैसे दूं। स्टाइल से मतलब मैं उसे थोड़ा बोल्ड करूं या अंडरलाइन करूं या उसे मीन्स थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाऊं। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं टेक्स्ट डेकोरेशन। टेक्स्ट डेकोरेशन का मतलब होता है जो आपने टेक्स्ट लिखा है उसके नीचे अंडरलाइन आ जाना, दो लाइन कर देना मीन्स नीचे और ऊपर ओवरलाइन जिसे कहा जाता है, उसके बीच में से काट देना लाइन थ्रू, जैसा कि आप ई कॉमर्स वेबसाइट पे देख पाते हैं।
और अलग अलग तरीके के डेकोरेशन आप दे सकते हैं। यहाँ पे सारे के सारे एग्जाम्पल हैं। अभी के लिए हम ले लेते हैं अंडरलाइन, ठीक है। अंडरलाइन लिया हमने, किया सेव। अब आके देखते हैं क्या हुआ। अब जैसे ही हम देखेंगे नीचे आ चुकी है एक लाइन। दूसरी कोई प्रॉपर्टी, दूसरी प्रॉपर्टी है ओवरलाइन। ओवरलाइन मतलब ऊपर, तो अब आ चुका है ये ऊपर। तो अब एक सवाल होगा, क्या मैं ऊपर और नीचे दोनों दे सकता हूं? तो हाँ, आप ऊपर और नीचे दोनों दे सकते हैं। करिए सेव। अब आ चुका है लाइन ऊपर भी और लाइन नीचे भी। अब आप बोलेंगे सर चारों तरफ देते हैं, तो बॉर्डर बना लेते हैं ना, फिर इसकी क्या ही ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। तो अगर आपको चारों साइड चाहिए तो हम इसको नहीं यूज़ करके क्या यूज़ करेंगे, बॉर्डर, ताकि आपको चारों तरफ लाइन मिल जाए, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया। अब दूसरी चीज़ समझते हैं फॉन्ट फैमिली। फॉन्ट फैमिली मतलब अभी जो आप देख रहे हैं यहाँ पे फॉन्ट, ये डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है HTML का और ब्राउज़र का। मुझे इससे खेलना है, मतलब मुझे अब कुछ अजीबोगरीब दिखने वाले फॉन्ट या थोड़ी अलग स्टाइल दिखने वाले फॉन्ट चाहिए होंगे। तो उस केस में हम लिखते हैं यहाँ पे फॉन्ट फैमिली, और अब जैसे ही फॉन्ट फैमिली लिख देते हैं आपको मिल जाता है बहुत सारे अलग अलग एग्जाम्पल्स पहले से ही, ठीक है। तो अभी हम ले लेते हैं कर्सिव, चलिए, और कर देते हैं सेव। अब अगर आप यहाँ पे आके देखेंगे तो pwskills जो है वो कर्सिव के अंदर लिखकर आ चुका है, ठीक है। उसी तरह बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, कंट्रोल और स्पेस दबाना है और सारे के सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आप ये देख सकते हैं सारे ऑप्शन यहाँ पे हैं। अभी इस वक्त हम ये नहीं समझ रहे हैं कि हम कहीं और से फॉन्ट कैसे लाएं। इस वक्त हम खाली इतना ही समझ रहे हैं कि CSS default और कितने तरीके के फॉन्ट हमें देता है। तो CSS जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट देता है वो ये रही उनकी सारी की सारी लिस्ट। इसके अलावा बाहर से भी फॉन्ट लाके अपने CSS के अंदर लगा सकते हैं और वो प्रॉपरली चलेगा, लेकिन ये बात किसी और लेक्चर में, आज के लेक्चर के लिए नहीं, हम बेसिक्स पे ही रुके रहेंगे, ठीक है। तो हम सब समझ चुके हैं कर्सिव, और अब कर्सिव यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो देख पा रहे हैं किस तरह हम अपने टेक्स्ट को फैंसी बनाते हुए जा रहे हैं, ठीक है। तो आप ये देख पा रहे हैं कि यही कैसे किया। अब थोड़ा पैराग्राफ के साथ भी खेल लेते हैं, चलिए। तो पैराग्राफ के अंदर आ जाते हैं। पैराग्राफ के अंदर आते ही मुझे मेरा पैराग्राफ दिखाना है थोड़ा सा बड़ा, ठीक है। तो मैं सबसे पहले क्या लिखूंगा, पैराग्राफ को बड़ा दिखाने के लिए फॉन्ट साइज, ठीक है। फॉन्ट साइज मैंने लिख दिया, फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज चलिए ले लेते हैं 25 पिक्सल, ठीक है। आते हैं देखते हैं, तो हाँ थोड़ा बड़ा तो दिख रहा है, ठीक है। दूसरा एक काम करते हैं, हम उसे अलाइन कर देते हैं फिर से सेंटर में। तो चलिए देखते हैं, अलाइन हो गया सेंटर के अंदर प्रॉपरली। अब एक दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी मैं आपको सिखाने जा रहा हूं जो कि है फॉन्ट वेट, ठीक है।
Font weight. Font weight का मतलब होता है वो जो टेक्स्ट आपने लिखा है उसका वजन कितना बढ़ाना है आपको, ठीक है। वजन से क्या मतलब मेरा, देखिए ये आपने लिख दिया बोल्ड, ठीक है, बोल्ड लिखते ही वो बोल्ड हो गया, ठीक है, तो आप कह सकते हैं उसका वजन बढ़ गया। लेकिन अब क्या करना है मुझे, मुझे उसे 100% बोल्ड नहीं चाहिए, मुझे उसे बोल्ड के थोड़ा नीचे लाना है। तो हमारे पास CSS के अंदर और ऑप्शन होते हैं 100 से लेके 900 तक, ठीक है। अगर आप ऐसे करेंगे कमांड स्पेस, आप देख सकते हैं 100 से लेके 900 तक के ऑप्शंस अवेलेबल है हमारे पास। तो क्या कर सकते हैं, 900 मतलब 100% बोल्ड हो जाएगा, 800 मतलब थोड़ा कम, 700 मतलब थोड़ा कम, 600 मतलब थोड़ा कम। चलिए 700 ले लेते हैं, करते हैं सेव और चेक करते हैं। तो बोल्ड की मात्रा थोड़ी कम हुई, ठीक है। और कम करने के लिए चलिए कर देते हैं इसे 5, करते हैं सेव। अब आके देखते हैं तो बोल्ड की मात्रा थोड़ी और कम हो गई, ठीक है। तो 0 100 से लेके 900 तक के नंबर आपके पास प्रेजेंट है, आपको कितनी मात्रा में उस फॉन्ट को बोल्ड दिखाना है। उसके अलावा यहाँ पे और बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है, आपको करना है कंट्रोल और स्पेस और सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। लाइटर समझ जाइए, नॉर्मल आ जाएगा नॉर्मल, और बहुत सारे अलग अलग हमारे पास फॉन्ट अवेलेबल हैं। यूजुअली जब भी हम ये यूज़ करते हैं फॉन्ट वेट, तो बोल्ड ही ज़्यादातर यूज़ होता है, या बोल्ड ये जो नंबर है, ताकि हम बोल्ड के जो ओपेसिटी उसको थोड़ी कम कर सकें। तो अभी के लिए 600 रख के सेव कर देते हैं और हमारे पास 600 आ चुका है। अब हम एक चीज़ और देखेंगे जो हमने कल भी देखी थी, पर थोड़ा सा रिवाइज करेंगे और एक दो प्रॉपर्टीज उसके अंदर कौन सी कौन सी अवेलेबल है वो जान लेंगे, जो कि है बॉर्डर, ठीक है। आप 2 मिनट में समझ जाएंगे मैं बॉर्डर क्यों समझा रहा हूं। अभी के लिए हम लेते हैं 2 पिक्सल सॉलिड और ब्लैक, ठीक है। 2 पिक्सल मतलब जो बॉर्डर के लाइन होगी वो कितनी मोटी चाहिए आपको। सॉलिड मतलब एक सीधी स्ट्रेट लाइन आएगी, उसमें किसी भी प्रकार का डिफरेंस नहीं रहेगा। सॉलिड के अलावा हमारे पास है डॉटेड, ठीक है। जब भी आपको सारे ऑप्शन देखने हैं आप प्रेस कीजिए कंट्रोल और स्पेस, आपको सारे ऑप्शन एक साथ दिखने लगेंगे, ठीक है। अब मुझे डॉटेड चाहिए या डैश ले लेते हैं, ठीक है। डैश मतलब माइनस के सिंबल बहुत सारे आ जाते हैं, और ब्लैक कलर में चाहिए आ जाते हैं, देख लेते हैं तो डैश आ गया। मैं आपको डॉटेड भी दिखा देता हूँ, चलिए, ठीक है। डॉटेड देख लेते हैं, तो डॉटेड में भी डॉट लगा के आ चुके हैं। तो ये था बॉर्डर। अब हम एक चीज और समझेंगे। देखिए हमने बहुत सारी नई नई प्रॉपर्टीज को जस्ट अभी सीखा जो फॉन्ट के अंदर अवेलेबल है। तो अब हम जानेंगे, आपने कई बार देखा होगा जब आप अपने माउस का कर्सर लेके जाते हैं किसी चीज के ऊपर, वो अपना कलर या कुछ भी अपना बिहेवियर चेंज करता है। तो वो कैसे होता है, तो उसे हम कहते हैं सूडो क्लास या सूडो सेलेक्टर। देख लेते हैं पहले एग्जाम्पल और फिर थियरी, ठीक है। तो पैराग्राफ पे जब भी कोई होवर करे पैराग्राफ पे, जब भी कोई होवर करे तो क्या कर दो, उसका बॉर्डर चेंज कर दो। तो मैं उसका बॉर्डर कर दूंगा अब 7 पिक्सल सॉलिड और रेड, ठीक है। ये मैंने कर दिया उसका बॉर्डर। दूसरा क्या करना है, मुझे बैकग्राउंड कलर चेंज करके कर देना है। अब मैं बैकग्राउंड कलर ले लेते हैं, चलिए येलो ले लेते हैं, ठीक है, एनी रैंडम कलर। याद रखिए कभी भी हम कलर इस तरह नहीं देते, हम हमेशा हेक्स कोड ही यूज़ करते हैं। समझने के लिए हम ऐसा लिख लेते हैं, बट रियल लाइफ प्रैक्टिकल में हम कभी भी ऐसा नहीं करते। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं इसका आउटपुट कैसे रहने वाला है। तो आ जाइए, कर दीजिए रिफ्रेश। देखा आपने, जैसे ही हम इसके अंदर आते हैं पूरे के पूरे चेंजेस हो जाते हैं। समझ में आ रहा है? तो आपने देखा होगा आप होवर करते हैं तो इमेज बदल जाती है कई बार। जैसे ही आप किसी ई कॉमर्स में हैं तो आप अपना कर्सर लेके जाएंगे तो इमेज जूम हो जाती है, ठीक है। तो उसका कोड इस तरह ही लिखा रहता है। जब भी कोई पी के ऊपर होवर करे तो ये सारी चीज़ें अप्लाई कर दो। आपको जितनी भी चीज़ें होवर करने के बाद अप्लाई करनी है, आपको वो सब चीज़ें दोबारा से इस सेलेक्टर के अंदर लिखनी होगी या इस क्लास के अंदर लिखनी होगी। जैसे कि मुझे जब भी कोई होवर करे फॉन्ट साइज बदल के 16 पिक्सल कर देनी है, ठीक है, आप वो कर सकते हैं। जब भी कोई इस पे होवर करे तो मुझे टेक्स्ट अलाइन उसका क्या कर देना है, लेफ्ट साइड से, या कर देते हैं राइट, इस वक्त के लिए कर देते हैं राइट। अब आ जाते हैं यहाँ पे, करते हैं रिफ्रेश। अभी कैसा रहेगा, इस वक्त कैसी स्टाइल है, इस वक्त ऐसी स्टाइल है जो इस पैराग्राफ में लिखी हुई है, ठीक है। लेकिन अब जैसे ही मैं होवर करूंगा, जैसे ही मैं होवर करता हूं, कौन सी टेक्स्ट अप्लाई हो जाएगा, कौन सा CSS apply होगा, CSS जो मैंने लिखा है यहाँ पे, जो मैंने होवर का CSS लिखा है वो अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि राइट साइड पे जाना, 16 पिक्सल करना, बैकग्राउंड कलर बदल देना, बॉर्डर का कलर बदल देना, ये सारी चीज़ें अप्लाई हो जाएंगी। फिर से एक बार एग्जांपल के थ्रू देख लेते हैं। जैसे ही मैं, मेरा कर्सर ध्यान से देखिए आप लोग, जैसे ही मैं कर्सर लेके जाता हूं तुरंत ये चीज़ जाती है बदल। आप देख रहे हैं पूरे के पूरे फॉन्ट जो टेक्स्ट है वो जा चुके हैं राइट साइड पे, बैकग्राउंड कलर चेंज हो चुका है, बॉर्डर चेंज हो चुका है और बॉर्डर का रेडियस चेंज हो चुका है, ठीक है। तो ये थे कुछ तरीके फॉन्ट के साथ खेलने के, और आप समझ चुके हैं कि हम होवर करके किस तरह चीज़ों को बदल सकते हैं। अब हम समझेंगे आप अलाइनमेंट कैसे चेंज की जाए, मतलब display थोड़ा कैसे बदला जाए। display कैसे बदला जाए मतलब अभी समझते हैं एक मिनट के अंदर। तो display चेंज करें, इससे मेरा मतलब क्या है, तो मेरा मतलब बस इतना सही है। अभी तक क्या होता था, जितने भी एलिमेंट्स आप लिखते थे या तो वो inline एलिमेंट है या तो वो ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। अगर वो ब्लॉक लेवल एलिमेंट है तो पूरी की पूरी स्पेस ले ले रहे हैं वेब पेज के ऊपर। अगर वो inline एलिमेंट है तो जितनी स्पेस उनको ज़रूरत है वो उतना ही ले रहे हैं। जैसा कि हमने लेक्चर 2 में समझा है कि ब्लॉक लेवल एलिमेंट और inline एलिमेंट क्या होते हैं।
सिंपल सा एग्जांपल, ब्लॉक लेवल एलिमेंट वो एलिमेंट्स होते हैं या वो टैग के अंदर लिखे हुए कंटेंट होते हैं जो कंटेंट छोटा हो या बड़ा, वो पूरे के पूरे वेब पेज पे जितनी भी स्पेस प्रेजेंट है वो पूरे की पूरी स्पेस को ले लेते हैं। और inline एलिमेंट का मतलब उसके अंदर जो कंटेंट अवेलेबल है वो उतनी ही स्पेस लेंगे जितनी स्पेस उन्हें ज़रूरत है अपने कंटेंट को display कराने के लिए, वो उससे ज़्यादा तो एक भी स्पेस नहीं लेते। तो अब सवाल आता है तो क्या हम उनकी प्रॉपर्टीज़ को बदल नहीं सकते? क्या हम उनकी सजावट मीन्स स्टाइल को बदल नहीं सकते? तो हाँ, बिल्कुल बदल सकते हैं। CSS के पास ये ताकत है वो कि ब्लॉक लेवल को inline बना सके, inline को वो ब्लॉक बना सके। तो समझ लेते हैं हम ये कैसे करेंगे। तो आ जाते हैं हम अभी के लिए क्या करते हैं, अभी के लिए हम यहाँ पे कर देते हैं एक HR, ताकि हमें समझ में आए कि अब हम जो करने जा रहे हैं वो इसके नीचे करेंगे। कर देते हैं रिफ्रेश, तो यहाँ पे देखिए लाइन आ चुकी है। इसके नीचे हम समझेंगे अपनी display प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो सबसे पहले आ जाते हैं यहाँ पे। तो आपको पता है जो सबसे पहले display प्रॉपर्टी होती है, मीन्स जो ब्लॉक लेवल एलिमेंट है और inline एलिमेंट है, वो पता है आपको कौन से कौन से टैग होते हैं। ब्लॉक लेवल के लिए यूजुअली हम पी और डिव यूज़ करते हैं, तो अभी के लिए हम कर लेते हैं डिव टैग, और इस डिव टैग के अंदर मैं लिख देता हूँ pwskills, और इसी को कर देते हैं रेप्लिकेट। रेप्लिकेट करके कर दिया हमने सेव। यहाँ पे आ जाते हैं और मारते हैं रिफ्रेश। तो अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो pwskills है और ये pwskills है, ये दोनों पूरी की पूरी स्पेस ले रहे हैं वेब पेज के ऊपर। तो क्या मैं इन्हें चेंज कर सकता हूँ? तो हाँ, बिल्कुल मैं इन्हें चेंज कर सकता हूँ। चलिए देखते हैं कि इन्हें चेंज करेंगे कैसे। ठीक है, थोड़े और उदाहरण के लिए एक काम करते हैं, हम यहाँ पे क्लास दे देते हैं ताकि याद आ जाए आपको क्या करना था। ठीक है, इन्हें हम क्लास दे देते हैं बॉक्स, ठीक है, बॉक्स 1, और इसे क्लास दे देते हैं हम इक्वल्स टू बॉक्स 2, ताकि हम इस पर थोड़ा सा कलर लगा सके। ठीक है, अब मुझे बताइए कि हम टारगेट कैसे करेंगे क्लास को। क्लास को कैसे टारगेट किया जाता है? तो क्लास को टारगेट किया जाता है डॉट लिख के। तो मैं डॉट लिख के कर देता हूँ बॉक्स 1, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ BGC मेरा हो जाए यहाँ पे कोई भी रैंडम कलर रेड, और दूसरा जो बॉक्स है उसका भी कलर कर देते हैं हम फिर से चेंज बॉक्स 2। अब इस बॉक्स 2 का कलर हो जाएगा, हम यहाँ पे कर देते हैं येलो, या तो कर देते हैं इस वक्त पिंक। ठीक है, तो हम देख सकते हैं रेड और पिंक आ गया। अब इनका display चेंज करते हैं, तो मैं display चेंज करूंगा डिव के अंदर। किसके अंदर display चेंज कर रहे हैं हम? display चेंज कर रहे हैं डिव के अंदर। तो मैंने डिव लिख दिया और मैंने लिख दिया display. वो कैसे एलिमेंट थे? वो ब्लॉक थे। मैं उन्हें क्या करने जा रहा हूं? inline. मैंने कर दिया सेव।
आके देख लेते हैं, तो वो बन चुके हैं ब्लॉक लेवल से हट के inline एलिमेंट्स। ठीक है, समझ में आया? मींस उनकी जो प्रॉपर्टीज थी वो बदल गई। वो पहले थे ब्लॉक लेवल, जो उनकी डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज थी उनको मैंने CSS की मदद से क्या कर दिया, ओवरराइट कर दिया। पहले वो थे ब्लॉक, अब हो गए हैं वो inline. ठीक है, तो आपको समझ में आया कि ब्लॉक को inline कैसे करते हैं। ठीक है, एक चीज अब और समझते हैं। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, इस inline को हटा के मैं करता हूं कंट्रोल और स्पेस, तो आपको एक और चीज दिखाई देगी जिसका नाम है inline ब्लॉक। तो ये क्या होता है, तो पहले सेव कर लेते हैं। ठीक है, सेव करने के बाद मैं अगर यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो आप देख पा रहे हैं चेंजेस कुछ नहीं हुए। तो ये inline और inline ब्लॉक दो अलग अलग नाम देने की जरूरत क्या पड़ गई? तो जरूरत ये पड़ गई, inline का मतलब हो गया सिंपल सा, सिंपल जो inline का मतलब पहले था HTML के अंदर, वही सेम मतलब CSS के अंदर भी आ गया। लेकिन जैसे ही आपने लिख दिया inline ब्लॉक, मतलब अब आप इसको एक प्रॉपर्टी दे सकते हैं जिसका नाम है विड्थ, जिसका नाम है विड्थ। अब मैंने इसको विड्थ दे दिया, मान लीजिए 25 पिक्सल। तो अब ये क्या करेगा, ये रहेगा तो inline, लेकिन जितनी स्पेस मैंने दे दी है इसको वो उतनी स्पेस ले लेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने उसको दिया था 25 पिक्सल, तो सिर्फ उसने 25 पिक्सल की स्पेस ली और स्पेस नहीं ली। इसको आसान करने के लिए मैं कर देता हूं यहाँ पे 0। तो अब समझ लेते हैं। तो अगर अब आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि इसने कितना लिया, इसने जगह लिया 250 पिक्सल्स का। दूसरे वाले ने कितना जगह लिया, तो दूसरे वाले ने जगह लिया 250 पिक्सल्स का। तो जब आप inline लिखते हैं तो अगर आप, मैं आपको दिखा देता हूं एग्जांपल के तौर पे, अगर आप inline लिखते हैं और आप अप्लाई करते हैं विड्थ, और यहां पे देख लीजिए, तो इस वक्त जो आपकी विड्थ प्रॉपर्टी है वो अप्लाई हो ही नहीं पा रही, क्योंकि जो inline की डेफिनेशन है आप उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते। फिर हम यहाँ पे आ गए, हमने थोड़ी रिसर्च की और समझा कि हमें लिखना है ब्लॉक। जैसे ही आप inline ब्लॉक लिखते हैं आपको परमिशन मिल जाती है inline के अंदर स्पेस देने की, जो आप विड्थ की मदद से दे सकते हैं। तो मैंने विड्थ लिख के इसको दे दी है स्पेस। अब मैं करता हूं रिफ्रेश, तो उसको उतनी मिल चुकी है स्पेस। अब समझ में आ रहा है? सेम उसी तरह अगर कोई एलिमेंट inline है, ठीक है, अगर कोई एलिमेंट inline है, मैं यहाँ फिर से लिख देता हूँ pwskills, मैं इसको कॉपी करता हूँ एक या दो बार, मैं यहाँ पे आके करता हूँ रन। तो अब आप देख रहे होंगे, एक काम कर देते हैं ताकि थोड़ा और सुंदर दिखे, यहाँ पे मार देते हैं BR ताकि वो लाइन वहां से ब्रेक हो जाए।
तो हम नीचे आ गए हैं, क्लियर। अब नीचे आ गए हैं तो अब क्या करेंगे वो देख लेते हैं, ठीक है। एक काम करते हैं, अगर आपको पता हो बाहर से स्पेस कैसी दी जाए देते हैं, तो बाहर से स्पेस हम दे सकते हैं मार्जिन की मदद से। तो हम लिख देते हैं मार्जिन 25 पिक्सल। तो ये चारों तरफ से हमें 25 पिक्सल दे देगा, ऊपर नीचे आगे पीछे, means right left top bottom से हमें वो 25 पिक्सल दे देगा। अब मैंने उसके बाद लिख लिया है मेरा स्पैन टैग, जो कि है inline एलिमेंट। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ inline एलिमेंट, ठीक है, inline एलिमेंट। अब कुछ और करते हैं, ठीक है, कुछ और मतलब inline को बनाते हैं ब्लॉक। तो हम जाएंगे यहाँ पे आ जाएंगे, हम लिखेंगे स्पैन। स्पैन लिखने के बाद क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं display. और जैसे ही मैंने लिखा display, अब मैं लिख सकता हूं ब्लॉक। अब देखते हैं जादू, सब के सब बन गए ब्लॉक लेवल एलिमेंट्स। समझ में आया क्या हुआ, inline और display में क्या चेंजेस हुए। अब आपने जैसे ही CSS का इस्तेमाल किया, HTML के डॉक्यूमेंट के ऊपर CSS की पावर इतनी थी कि उसने जो HTML की डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज थी उसको बदलने में कर दी मदद। आप display प्रॉपर्टी लगा के उसे inline बना सकते हैं, inline ब्लॉक बना सकते हैं, ब्लॉक बना सकते हैं, ठीक है। ये थी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज जो यूज होती हैं। इसके अलावा एक दो और हैं, लेकिन वो इतना ज़्यादा यूजफुल नहीं होती डे टू डे लाइफ में। एज अ बिगिनर आपको ये पता होना अभी के लिए बहुत ज़्यादा है ज़रूरी, ठीक है। और एक चीज़ करते हैं हम यहाँ पे, हम करते हैं इसकी फॉन्ट साइज थोड़ी सी बड़ी। तो फॉन्ट साइज कैसे बढ़ाते हैं, फॉन्ट साइज लिख के हमारी एमेट बहुत मदद करता है चीज़ों को आसान करने के लिए। मैंने लिख दिया 25 pixel, save come and run. आप देख सकते हैं बड़ा हो। अब एक एजुकेटेड गेस, मुझे उस स्क्वायर कलर के अंदर स्पेस चाहिए, तो क्या यूज करेंगे, पैडिंग, राइट। तो हम लिखेंगे पैडिंग और मैंने लिख दिया 10 पिक्सल। 10 पिक्सल लिखते ही मैंने कर दिया सेव। आ जाते हैं, करते हैं रिफ्रेश। आप देखिए अंदर से 10 पिक्सल की स्पेस आ गई। समझ में आ रहा है पूरा का पूरा सीन। तो अब आपको समझ में आ चुका है कि display कैसे बदल सकते हैं, टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कैसे कर सकते हैं CSS की मदद से, और जो पहले से डिफॉल्ट प्रॉपर्टीज है उसको display टैग लगा के कैसे बदला जा सकता है। और अब हम सीखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट display की प्रॉपर्टी जो है flex, ठीक है। तो flex शुरू करेंगे हम विद इन अ मिनट, ठीक है। उसके पहले flex की थोड़ी सी डेफिनेशन जान लेते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं flex. तो अभी तक जो हम display की मदद से कर रहे थे उसमें कुछ लिमिटेशंस थी।
लिमिटेशन कैसे वो समझते हैं। देखिए अभी तक जो भी था आप उसमें किसी भी ऑर्डर को अल्टर नहीं कर सकते थे। ऑर्डर को अल्टर मतलब करना मतलब जो आइटम 1 है आप उसे एंड लास्ट आइटम और जो लास्ट आइटम है उसे फर्स्ट आइटम नहीं कर सकते थे। मींस वो मैक्सिमम केसेस में एक कॉलम्स में ही या एक स्टैक में ही अरेंज थे। मैक्सिमम जो आप display की मदद से कर रहे थे ब्लॉक को inline और inline को ब्लॉक, और बहुत ज़्यादा पावर आपको नहीं दी गई थी। फिर आया flex पावर के अंदर। तो flex क्या करता है, flex आपके CSS elements को एक पावर दे देता है और ज़्यादा अल्टर करने के लिए। किस तरह अल्टर कर सकते हैं, तो आप उनके सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं, आप उनकी डायरेक्शंस को चेंज कर सकते हैं, वो कहाँ पे अलाइन होंगे वो चेंज कर सकते हैं आप, और इस तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं वन डायमेंशन में ही। सेकेंड डायमेंशन के लिए हमारे पास है grid, 1D में खेलने के लिए हमारे पास है flex. तो चलिए देखते हैं flex की मदद से हम कैसे करेंगे। आ जाते हैं अपने सेम HTML के अंदर और एक कर लेते हैं अपने, बना लेते हैं सिंपल सी लाइन, ताकि डिफ्रेंशिएट कर सके कौन से टॉपिक के बाद हम कौन सा दूसरा टॉपिक पढ़ रहे हैं। तो अभी जब हम display यूज़ कर रहे थे तो आपने देखा मैं सीक्वेंस नहीं चेंज कर पा रहा था किसी चीज़ का, या तो वो ब्लॉक थे या तो inline थे, बस यही दो चीज़ हो पा रही थी। तीसरी कोई नई चीज़ हम करना चाह नहीं पा रहे थे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कमेंट करके लिख देता हूँ और अब हम सीखने जा रहे हैं flex. Flex सीखने से पहले हम एक काम करेंगे, flex के लिए HTML के कंटेंट तो लिखने पड़ेंगे। बिना HTML के कंटेंट लिखे आप flex बनाएंगे किस चीज़, मतलब flex अप्लाई कैसे करेंगे। याद है मैंने फर्स्ट क्लास में कुछ कहा था, जब भी हम CSS apply करते हैं हमें पता होना चाहिए किसे अप्लाई करना है, टारगेट कौन है, तो आप उस पर CSS apply कर पाएंगे। नहीं तो आप कितनी भी CSS लिख लीजिए वो कहीं पे अप्लाई नहीं होने वाली। तो अब बना लेते हैं टारगेट। हमने इसके पहले जो भी टारगेट बनाए थे वो अपने दूसरे काम के लिए थे। अब हम बना लेते हैं CSS के लिए एक टारगेट। तो मैं एक बनाता हूं डिव और इसको मैं क्लास देता हूं कंटेनर। कौन से क्लास देने जा रहे हैं हम देने जा रहे हैं कंटेनर क्लास दे दिए। कंटेनर क्लास देने के बाद इसके अंदर मैं और डिव बना लेता हूं, ठीक है। कुछ नहीं, हम खाली सीक्वेंस बना रहे हैं पेरेंट चाइल्ड का और कुछ इसमें कर नहीं रहे। इसको भी मैं दे देता हूं क्लास और इसको मैं क्लास देता हूं बॉक्स का, या दे देते हैं चलिए आइटम का, आइटम, और यहाँ पे लिख लेते हैं 1 ताकि थोड़ा डिफ्रेंशिएट कर सकें। यहाँ पे दे देते हैं हम 2 और यहाँ पे दे देते हैं हम 3। अभी आप समझ जाएंगे मैं ये क्यों कर रहा हूं, ठीक है।
तो अब मैं अगर इसके अंदर आके मैं यहाँ पे 1 लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं 2 लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं 3 लिख देता हूँ, तो अब क्या डिफरेंस आता है वो देख लेते हैं। तो मैं इसे करता हूँ रिफ्रेश और मैं जैसे ही रिफ्रेश करता हूँ आप देखेंगे मुझे 1, 2 और 3 लिखा हुआ मिल गया। ठीक है, एक और चीज़ क्यों गलती हो रही है, क्योंकि हमने इस डिव को दिए हुए हैं कुछ CSS यहाँ पे ऊपर, तो इन CSS को हम कर देते हैं कमेंट। ये फाइल आपको मिल जाएगी। अब आ जाते हैं और अब देखते हैं, तो अब ये सारी चीज़ें दिख रही हैं प्रॉपरली। अब इनके साथ खेला कैसे जाए, तो सबसे पहले खेलने के लिए हमें टारगेट किसे करना है हमें पता होना चाहिए। तो हमें flex बनाना किसे है, तो हमें flex बनाना है इन 3 आइटम को। तो टारगेट किसको करेंगे हम, हमेशा उनके पेरेंट को, समझ रहे। जब भी आप flex बना रहे हैं तो उसको आपका पेरेंट पता होना चाहिए। तो यहाँ पे पेरेंट है हमारे कंटेनर, यहाँ पे आ जाते हैं, लिखते हैं डॉट और कर देते हैं कंटेनर। अब आ जाते हैं इस तरह। तो सबसे पहले display के लिए कौन सी प्रॉपर्टी यूज कर रहे थे, display inline, display block, display inline block. तो यहाँ पे होगा display, हम लिखेंगे flex, देखिए display flex कर देंगे सेव। अब आएंगे यहाँ पे और करेंगे रिफ्रेश। तो रिफ्रेश करते ही आपने एक चीज नोटिस की होगी, जो ये ऐसे जा रहे थे अब वो ऐसे आ रहे हैं, मतलब जो चीज पहले स्टैक में हो रही थी अब वो रोस में आने लगी है। ठीक है, लेकिन कुछ और थोड़ा CSS लिख के समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए CSS हम लिख लेंगे इन आइटम्स के लिए। तो आ जाते हैं हम यहाँ पे लिख देते हैं आइटम्स। आइटम्स लिखने के बाद हम थोड़ा सा इन्हें हाइट विड्थ दे देते हैं। तो हमने हाइट दे दी 100 पिक्सल की और विड्थ दे दिया 100 पिक्सल का, दोनों को हाइट विड्थ हमने दे दी 100 100 पिक्सल की। अब क्या होगा चलिए वो देख लेते हैं। हाइट विड्थ आपको दिखेगी ही नहीं क्योंकि हमारे पास दिखाने के लिए कुछ है ही नहीं। तो एक काम कर सकते हैं हम, याद है हमने 1 2 3 की क्लास बनाई थी, तो चलिए यहाँ पे आ जाते हैं 1, इसको दे देते हैं BGC। अब मैंने इसको BGC मान लीजिए दे दिया ऑरेंज। ठीक है, अब आ जाते हैं यहाँ पे देखते हैं, तो हाँ ऑरेंज कलर आ गया है। ठीक है, अब आ जाते हैं यहाँ पे। अब क्या करेंगे, कुछ तो गलती हो रही है, ये है आइटम और हमने लिखा है आइटम्स, तो इसको कर देते हैं हटा। अगर आप गलत चीज को टारगेट करेंगे तो आपको कभी पता ही नहीं चलेगा कि आपका CSS apply कहाँ हो रहा है। ठीक है, अब देख लेते हैं, अब एक बॉक्स बन के आ चुका है। तो इसी तरह मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी और कर देंगे 3 बार पेस्ट। तो 1 को कर दूंगा मैं 2 और 1 को कर दूंगा मैं 3। यहाँ ऑरेंज है, यहाँ पे हम कर लेंगे व्हाइट और यहाँ पे कर लेंगे हम ग्रीन, करेंगे सेव।
अब करते हैं चेक। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे 3 कलर बन के आ चुके हैं। एक काम करते हैं, थोड़ा सा बॉर्डर दे देते हैं ताकि देखने में वो थोड़ा आपको पता चले कि हमने कुछ बनाया हुआ है। 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक, सेम हम यहाँ इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे आके इसको कर देते हैं अप्लाई, और यहाँ पे भी करते हैं अप्लाई, सेव। अब आपको चीज़ें दिखने लगी हैं। तो अब देखते हैं display flex का जादू, ठीक है। आ जाते हैं यहाँ पे। अब हम सारा का सारा flex लिखेंगे कंटेनर के अंदर, जो कि हमारा पेरेंट, ठीक है। तो सबसे पहले लिखेंगे flex डायरेक्शन, तो करते हैं कॉलम, सेव। तो ये कॉलम में हो गए। अब आके करते हैं, तो अगर ये कॉलम लिखने के बाद कॉलम हुए तो क्या आप मुझे बता सकते हो बाय डिफॉल्ट ही क्या रहे होंगे? तो बाय डिफॉल्ट ये सब रहे होंगे रोज, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ही कैसे रहे होंगे? रोज। इसकी प्रॉपर्टी चेंज करने के बाद ये हो गए कॉलम। इस तरह इसकी एक और प्रॉपर्टी है कॉलम रिवर्स। रिवर्स का मतलब उल्टा, रिवर्स का मतलब उल्टा। तो ये अब हो गया कॉलम रिवर्स, पूरी की कॉलम हो चुकी है रिवर्स। उसी तरह हमारे पास है रो रिवर्स। जैसे ही आप रो रिवर्स लिखते हैं तो रो भी पूरी की पूरी हो जाती है रिवर्स। उसी तरह आप अगर इसे हटा देते हैं और रिवर्स को हटा देते हैं तो आपके पास बच जाता है रो। तो रो आपकी बाय डिफॉल्ट जो प्रॉपर्टी थी वो थी रो ही, ठीक है। बाय डिफॉल्ट जो प्रॉपर्टी थी वो थी रो, इसके लिए वो बन गया पूरा का पूरा रो। अब एक चीज और करते हैं, चलिए आ जाते हैं यहाँ पे, इसको थोड़ी सी हाइट दे देते हैं। क्या करते हैं, इसको थोड़ी सी हाइट दे देते हैं और इसको हम लोग चलिए मान लेते हैं इस पर थोड़ी ज़्यादा हाइट दे देते हैं, 1000 पिक्सल। ये यहाँ पे आपको दिखाई नहीं देगी, ठीक है, क्योंकि पूरी की पूरी वाइट हाइट जो है वो वाइट में ही आई है, हमने कोई बॉर्डर ऑर्डर उसको नहीं दिया हुआ है। हाइट क्यों दिया अभी आपको पता चल जाएगा। तो flex डायरेक्शन समझ गए आप। तो flex डायरेक्शन के बाद मैं इसको कर देता हूं ऐसे, ठीक है। अब हम आएंगे जस्टिफाई के ऊपर। किसके ऊपर आएंगे? जस्टिफाई कंटेंट, ठीक है, जस्टिफाई कंटेंट। और सबसे फेमस प्रॉपर्टी है इसकी सेंटर। तो ये क्या करेगा, आपकी चीजों को सेंटर में लेकर आ जाएगा। मैं यहाँ पे लिख दूंगा जस्टिफाई सेंटर के बदले जस्टिफाई स्टार्ट, तो कहाँ पे आ जाएगा वो, सब कुछ स्टार्ट में। मैं अगर यहाँ पे लिख दूंगा एंड, तो सारी चीजें कैसे आ जाएंगी, एंड में। ये तो हम रो की और कॉलम की मदद से भी कर सकते थे, लेकिन जस्टिफाई कंटेंट के पास थोड़ी सी और ताकत है। उसके पास और ताकत है स्पेस इवनली की, तो अब हर जगह स्पेस इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं। उसके पास ताकत है स्पेस अराउंड की, तो अब जितने भी एलिमेंट थे उनके आसपास स्पेस आ गई। पहले जो स्पेस थी वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट हुई थी, अब उनके आसपास अराउंड मतलब चारों तरफ उनकी स्पेस आ चुकी है। और नेक्स्ट होता है हमारे पास स्पेस बिटवीन, तो इसको देखते हैं। तो बीच में जगह आ गई, पहले सबसे पहले इवनली आई थी, फिर अराउंड और फिर बिटवीन। ये समझ में आया आप सभी को? चलिए, तो ये था जस्टिफाई कंटेंट का सबसे थोड़ी ताकत वाला प्रॉपर्टीज। लेकिन जो सबसे ज़्यादा ताकत वाली प्रॉपर्टीज इसकी यूज होती है वो है सेंटर। सेंटर मतलब चीज़ों को बीचों बीच में लेकर आ जाना। अब हम समझते हैं थोड़ा सा और। तो अगर मैं इसे रो में कर सकता हूं तो क्या मैं इसे कॉलम में कर सकता हूं? तो जो जवाब है वो है हाँ। तो हम इसे कर सकते हैं कॉलम में। जस्टिफाई कंटेंट है रो के लिए और अलाइन आइटम्स किसके लिए हैं? अलाइन आइटम्स हैं, अभी समझ जाएंगे। अब मैं करता हूं सेव, अब देख लेते हैं। तो अलाइन आइटम्स किसके लिए हो गए? अलाइन आइटम्स हो गए कॉलम के लिए। गुड जॉब, ठीक है। यहाँ पे आ जाते हैं, तो यहाँ पे भी सेंटर अवेलेबल है, यहाँ पे और क्या अवेलेबल है, तो हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल स्पेस देख लेते हैं। यहाँ पे भी flex एंड flex स्टार्ट, तो flex स्टार्ट करते हैं, मतलब ये सबसे ऊपर चला जाएगा, ठीक है। flex स्टार्ट लिखें या सिर्फ स्टार्ट लिखें, दोनों ही सेम होता है। उसी तरह हम इसे एंड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो एंड लिखते ही ये नीचे चला गया एंड में, ठीक है। एंड में नीचे क्यों गया यहाँ तक? क्योंकि मैंने इसे जो हाइट दी है वो है 1000 पिक्सल की, 1000 पिक्सल की मैंने उसे हाइट दी हुई है। तो वो 1000 पिक्सल जहां पे ख़त्म हो रहा है वहां एंड हो रहा है, तो इसलिए वो वहां पे चला गया। समझ में आया क्यों वो एंड में चला गया? मुझे स्क्रीन स्क्रॉल क्यों करनी पड़ी? क्योंकि वो जहां पे हमारी जो हाइट है वो ख़त्म होगी वहीं पर ही आएगा। अगर मैं इसकी हाइट को कर दूं 500, चलिए तो अब देखते हैं और करते हैं रिफ्रेश, तो जहां पे 500 ख़त्म हो रहा है वो वहां पे आ गया। फिर से अगर मैं इसे 1000 पिक्सल कर दूं तो अब ये कहाँ जाएगा? जो 1000 पिक्सल की जो हाइट है उसके एंड में चला जाएगा। तो अब इसको भी कर लेते हैं ऐसे, मीन्स कमेंट। अब देखते हैं क्या है, ठीक है। तो अब मुझे जो चाहिए वो चाहिए गैप। गैप मतलब जगह, मतलब थोड़ी सी जगह ताकि ये तीनों थोड़े थोड़े अलग दिखें।
तो वो कैसे कर सकते हैं? तो उसके लिए हमारे पास प्रॉपर्टी है जिसका नाम है गैप। तो जैसे ही आप गैप देते हैं, गैप लिखते हैं, गैप लिखने के बाद अब आप गैप पिक्सल्स में दे सकते हैं। मैंने लिख दिया 30 पिक्सल, तो 30 पिक्सल की गैप सभी के अंदर अप्लाई हो जाएगी। अगर आप यहाँ पर लिख देते हैं 70 पिक्सल, तो कितने की गैप अप्लाई हो जाएगी सभी के बीच में? 70 पिक्सल की गैप सब में अप्लाई हो जाएगी। अब हम समझते हैं कि ऐसी कौन सी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी flex की है जो बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। तो flex की दो ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जो बहुत बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं, उनका नाम है justify content center, align item center. इसका मतलब वो रो से भी सेंटर में आ जाएगा, वो कॉलम से भी सेंटर के अंदर आ जाएगा। जस्टिफाई कंटेंट सेंटर और align item center. Justify content center लिखने से वो रो में सेंटर में आ जाएगा और अलाइन आइटम सेंटर लिखने से वो कहाँ पे आ जाएगा? कॉलम के सेंटर में। तो देख लेते हैं, चलिए। तो मैं अब अप्लाई करूंगा सबसे पहले जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, सेव करते हैं। अब ये यहाँ पे आ गया। ये चाहिए मुझे मेरे वेब पेज के बीचों बीच में, तो मैं यहाँ पे आऊँगा, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिख दूंगा अलाइन आइटम, फिर से मैं क्या लिख दूंगा, मैं लिख दूंगा सेंटर। अब क्या होगा देखते हैं, अब होगा जादू, सब कुछ आ जाएगा बीचों बीच में। अब ये यहाँ पे बीचों बीच में आया क्योंकि 1000 पिक्सल की जो स्पेस थी वो थोड़ी ज़्यादा थी, तो इसको हटा के कर दें अगर 500 पिक्सल और सेव कर दें तो 500 पिक्सल की जो स्पेस थी, एक काम करते हैं यहाँ पे लिख देते हैं बॉर्डर ताकि आपको वो दिखाई दे, 2 पिक्सल सॉलिड और मैं कर दूंगा ब्लैक, सेव। तो ये आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे इसको 700 पिक्सल कर दूं तो आपको 700 पिक्सल का बॉर्डर दिख रहा है और उसके अंदर अब हमारा सारा का सारा आइटम आ चुका है एकदम कंप्लीट सेंटर के अंदर। तो ये दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी flex के अंदर। flex के अंदर बहुत और सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो वन डायमेंशनल से आप खेल सकते हैं। आप इनर चाइल्ड बना के खेल सकते हैं, आप आउटर चाइल्ड बना के खेल सकते हैं। flex के अलावा हमारे पास grid होते हैं, positions होती हैं और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बट एज अ बिगिनर आपको इतना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको इतना आ जाता है तो आप एक नॉर्मल सी सिंपल सी स्टैटिक वेबसाइट बना सकते हैं। और डेप्थ में और एडवांस में आप स्टेप 1 में सीखिए। As a programmer, as a beginner in a web development, step 0 पे अगर आपको इतनी चीज़ बहुत अच्छी से आती है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने वेब डेवलपमेंट का जो स्टेज 0 था, जो बेसिक स्टेज था, एक सिंपल सी वेबसाइट बनाने का, उसे कर लिया है क्रैक। क्रैक मतलब अब अगर आपको कोई काम देता है कि मेरे लिए एक सिंपल सी वेबसाइट बना दो, तो आप लॉजिक लगा के थोड़ा सा पहले HTML की मदद से स्केलेटन बना देंगे, उसके बाद आप उसे CSS लगा के उसे खूबसूरत बना देंगे। तो एज अ बिगिनर आपसे कोई बहुत ही हैवी वेबसाइट नहीं मांगने वाला कि मुझे ये सारी डिजाइंस दे दो, सिंपल सी ही वेबसाइट मांगेगा कोई अगर आपसे मांग रहा है तो, क्योंकि आप बिगिनर हैं। तो आप इस वक्त तक इतना सीख चुके हैं कि आप एक सिंपल सी वेबसाइट बना के अपने क्लाइंट को या कोई भी एंटिटी को कैसे दे सकते हैं, या आप अपने लिए ही कैसे बहुत सारी छोटी छोटी वेबसाइट बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होने वाला है हमारा लास्ट लेक्चर, लेक्चर 5th, उसके अंदर हमने अभी तक जो सीखा है उसको एक साथ करेंगे, एक स्केलेटन बनाएंगे और एक बहुत ही सिंपल सी वेबसाइट बनाएंगे जो कि आप बहुत ज़्यादा यूज़ होती है एज अ बिगिनर। यूज़ होना इन the sense, कोई भी बिगिनर होगा तो जो सबसे पहली वेबसाइट बनाएगा वो कुछ इस तरह ही दिखाई देगी, ठीक है। तो अब हम उससे सीखना चालू करेंगे अपने लास्ट लेक्चर में, जो कि है lecture 5th। Thank you so much for watching till here.